27 फरवरी और 28 फरवरी का दिन सिंह राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी इन दो दिनों के सिंह राशि फल के बारे में। ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे और ये जो सभी चीज़ें हैं ये कैसे आपकी दिनचर्या को प्रभावित करेंगी। तो सारी जानकारी मिलेगी आपको आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में, फिर वो आपकी वित्तीय स्थिति हो, आपका करियर हो, आपकी शिक्षा, स्वास्थ्य, आपका प्रेम जीवन, वैवाहिक जीवन, यानी हर एक चीज़ के बारे में हम यहाँ बात करेंगे। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जाएं। तो देखिए, सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र, योग, इनके बारे में जान लेते हैं। 27 फरवरी मंगलवार का दिन है, बजरंग बली का दिन है और ये कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि है। इस दिन हस्त नक्षत्र है जो पूरा दिन रहेगा, जिसके स्वामी सूर्यदेव होते हैं। शूल नाम का योग बनेगा और गण नाम का योग बनेगा। चंद्रमा कन्या राशि में है और हस्त नक्षत्र में है और सूर्य कुंभ राशि में है, शतभिषा नक्षत्र में। और यहाँ जो अभिजीत मुहूर्त है वो दोपहर बारह बजकर ग्यारह से बारह बजकर सत्तावन मिनट तक है। अब बात करते हैं 28 फरवरी के बारे में। तो 28 फरवरी बुधवार का दिन, कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि यानी विनायक चतुर्थी और हस्त नक्षत्र सुबह साढ़े सात तक, उसके बाद चित्रा नक्षत्र लग जाएगा। गण नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा तो आज कन्या राशि में ही रहेंगे शाम तक, लेकिन उनके नक्षत्र का परिवर्तन हो जाएगा, वो चित्रा नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे दोपहर से। सूर्य कुंभ राशि शतभिषा नक्षत्र में है और सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा जो सुबह एक घंटे के लिए ही बनेगा। तो ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थिति। अब ये जो नक्षत्र हैं, योग है, चंद्रमा की स्थिति है, बाकी ग्रह हैं, इनका किस तरह से प्रभाव होने वाला है, चलिए जानते हैं विस्तार से। पहले बात करेंगे 27 फरवरी के बारे में। तो देखिए, सिंह राशि के लोगों के लिए अगर इस 27 फरवरी की बात की जाए, बहुत अच्छा आपका दिन दिख रहा है। स्वास्थ्य आपका एकदम लाजवाब है, एनर्जी भर भर के होगी अपने काम के लिए। मानसिक स्वास्थ्य वो भी ठीक है और ये दिन आपके लिए मैं कह सकती हूँ आध्यात्मिक तौर पर बहुत अच्छा है। अध्यात्म से जुड़ने के लिए, पूजा पाठ करने के लिए। देखिए, हमारा जो मस्तिष्क है ना, हमारे जीवन का एक सबसे अच्छा द्वार यही है। मस्तिष्क ही है और जीवन का द्वार। अच्छा बुरा सब कुछ हम इसी से सोचते हैं। कुछ अच्छा सोचा, कुछ बुरा सोचा, कहीं चले गए। और इसके कारक हैं, मन के कारक है कौन? चंद्रदेव। और चंद्रदेव अब कहाँ हैं? कन्या राशि में, जो बुध की राशि है, जहाँ केतु विराजमान है, जहाँ सूर्य का नक्षत्र है जिसमें चंद्रमा विराजमान है। तो आज का दिन आपके जीवन की समस्याएं दूर करने में आपको बहुत सहायता मिलने वाली है।
और आपकी जो सोच है, सही सोच आपको सही व्यक्ति से भी मिलाने का कार्य करेगी। तो आपके तो देखिए द्वितीय भाव में, आपके द्वितीय भाव में ये चंद्रमा की स्थिति है। आपको खुशनुमा एक बढ़िया शाम देने का काम आज मिलेगा। आपका घर मेहमानों से भर सकता है, घर में मेहमानों का आना जाना लगा रहेगा और आपका जो करियर है वहाँ भी स्थिति अच्छी रहेगी। आप अपने सहकर्मियों के साथ एक अच्छे वार्तालाप करके अपनी जो बॉन्डिंग है उसको अच्छा कर पाएंगे। जो लोग कुछ दिनों से काफ़ी व्यस्त थे, आज उन्हें अपने लिए वक्त मिलेगा। कुछ ऐसा वक्त मिलेगा जो आप अपने लिए बिता पाएंगे, अपनी खुशी के लिए बिता पाएंगे। पारिवारिक स्थितियां आज बहुत अच्छी बनी हुई हैं। वैवाहिक जीवन अच्छा है, प्रेम जीवन भी आज बहुत अच्छा है। अब देखिए केतु विराजमान है यहाँ। वैसे तो चंद्रमा बहुत जल्दी पीड़ित होते हैं, राहु के साथ बैठे, चंद्र के साथ बैठे, मंगल के साथ बैठे, शनि के साथ बैठे, बहुत जल्दी पीड़ित हो जाते हैं। लेकिन यहाँ जो नक्षत्र है वो काफ़ी मायने कर रखते हैं यहाँ। और सिंह राशि के स्वामी हैं सूर्यदेव। तो यहाँ क्या होगा, आप अगर किसी बात को लेकर बेचैन थे और अपनी जिम्मेदारियों पर ठीक से ध्यान नहीं दे पा रहे थे, तो आज ऐसा होगा, आपको कुछ ऐसी बातें पता चलेंगी जिन चीज़ों पर आज आप, आपने अभी तक ध्यान दिया ही नहीं था। और ऐसी बातें पता चल के आपको काफ़ी ताज्जुब भी होने वाला है। अपना दिमाग अपने दोस्तों पर रखें, आपको अपना ध्यान अपने काम पर लगाना होगा क्योंकि आपने दोस्तों पर लगा रखा है, लेकिन थोड़ा ध्यान वहाँ भी देना होगा क्योंकि वहाँ से भी कुछ होने वाला है, तो वहाँ भी थोड़ा ध्यान देना है। कुटुंब के साथ आपकी स्थिति अच्छी रहेगी और शाम को 4 बजे से पहले अपने कामों को निपटा लेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि शाम को 4 बजे के बाद अच्छी स्थितियां नहीं हैं। 4 बजे तक अपने सारे कामों को निपटा लें जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और आज आप लाइट ब्लू कलर होता है ना, आसमानी जिसको बोलते हैं, वो आपके लिए बहुत लकी रहने वाला है। इस कलर का आज आप उपयोग कर सकते हैं अपने वस्त्रों में। देखिए सिंह राशि के जातक सिंह की राशि है तो आत्मविश्वास तो गजब का होता है और ये लोग काफ़ी करिश्माई भी होते हैं, करिश्मा बिखेरते रहते हैं। व्यक्तित्व भी अच्छा है, चुंबकीय व्यक्तित्व है। और हाँ, इन लोगों को अपनी प्रतिभा दिखाने से कोई नहीं रोक सकता। अगर इनके अंदर प्रतिभा है तो उसको दिखा देंगे वो, उसके बल पर आगे भी चले जाएंगे। अब यहाँ आपको लोगों की बातों को सुनना भी है और लोगों के साथ संपर्क भी अच्छा बनाना है। इस चीज़ का आपको बस अच्छे से ध्यान रखना है। अब बात करते हैं 28 फरवरी के बारे में। 28 फरवरी चंद्रमा तो आपके द्वितीय भाव में ही है, लेकिन नक्षत्र बदल गया है, चित्रा नक्षत्र में आ गए हैं। नौकरी की तलाश अगर आप कर रहे हैं तो हो सकता है नौकरी नहीं मिली है तो गुस्सा अंदर आए जा रहा हो, तो गुस्से को बेकाबू ना होने दें, क्योंकि आपके लिए अच्छी अपॉर्चुनिटी मिलेगी, ज़रूर मिलेगी। धैर्य रखें। गुस्से में चीज़ों को आप ख़राब करने का ही काम करेंगे। और जो भी आप खोज रहे हैं, यानी कि जॉब आप खोज रहे हैं, व्यापार के बारे में सोच रहे हैं, उसका आपको बहुत अच्छे परिणाम मिलेंगे। तो बस आपको बस थोड़ा सा धैर्य बनाकर रखना है। आने वाले समय में आपको ये सारी चीज़ें मिलने वाली हैं। ये दिन उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा है जिनका अपना खुद का व्यवसाय है। दोनों ही दिन उनके लिए अच्छे हैं। जिनका अपना खुद का व्यापार है, छोटा है, बड़ा है, और आपको अपने कामकाज के सिलसिले में यात्रा भी करने का मौका मिलेगा, लाभदायक रहेगी। साथ में आपके लिए तरक्की भी लेकर आएगी। आज आप अपने दिमागी प्रेशर है ना, उससे बचे रहेंगे, मेंटली प्रेशर से बचेंगे आज आप। और आप अपने व्यवसाय के थ्रू काफ़ी नाम भी कमाएंगे, आगे भी बढ़ेंगे। जिस मकसद को आप पाना चाह रहे हैं उसके लिए मेहनत भी करेंगे। कुछ नए प्रोजेक्ट में अपने नए नए तरीकों का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, तो वो भी आपके लिए काफ़ी अच्छे लाभदायक साबित होंगे। रिश्तों की जहाँ तक बात है तो आपका साथी बिल्कुल ये चाहेगा कि आप उनके साथ रहें, उनका सहयोग करें, पूर्ण रूप से सहयोग करें, वो कुछ कर रहे हैं उसमें उनका साथ दें। तो देखिए, बिल्कुल भी ना हिचकिचाएं, अपने साथी का साथ ज़रूर दें, क्योंकि आप ही हैं जो उसके साथ खड़े रहेंगे और आप उनको सहयोग देने की भरपूर कोशिश करें। आप, आपको इस आपके साथी के द्वारा की गई मेहनत का बहुत अच्छा फल भी देखने को मिलेगा। तो ये समय अच्छा है। शिक्षा के लिए बात कर लेते हैं कि शिक्षा के क्षेत्र में आपके लिए स्थितियां कैसी बनी हुई हैं। तो देखिए, शिक्षा के स्वामी कौन है? आपका पंचम भाव है, जिसके स्वामी गुरु होते हैं और गुरु आपके भाग्य भाव में बैठे हैं और पंचम को देख भी रहे हैं। तो ये स्थिति बहुत अच्छी है स्टूडेंट्स के लिए। ये समय आगे बढ़ने का है, उनको अपने भाग्य का सपोर्ट भी मिलेगा, उनको अपने शिक्षा के क्षेत्र में जब भी आवश्यकता होगी सपोर्ट मिलेगा, साथ मिलेगा, कोई ना कोई आपकी हेल्प के लिए रहेगा। अब ज़रूरत होती है कि आप कितनी मेहनत कर पाते हैं। तो ये दिन आपके लिए बहुत अच्छे हैं, दोनों ही दिन। उपाय के लिए पक्षियों के लिए आप पानी की व्यवस्था करना शुरू करें तो अच्छा रहेगा। धन की स्थिति इससे आपके लिए अच्छी रहेगी। और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें।